दोस्तों, tenali rama तो पसंद होगा ना आपको? चलो उनकी एक कहानी सुनाता हूँ आपको। तो एक बार क्या होता है कि जो tenali rama वो एक काफ़ी अच्छी पोजीशन राज दरबार में अर्न कर रहे होते हैं। तो एक बार राजा कृष्णदेव राय जी की माँ बीमार हो जाती है और उनको पता था कि उनका जो मरण है वो तो अब तय है, आप कुछ कर नहीं सकते। तो वो ना चाहती थी कि वो कुछ दान करे। तो राजा कृष्णदेव राय की माँ ना उनको आम बड़े पसंद थे। तो वो अपने बेटे को बुला के कहते, पुत्र मेरी बात सुनो बेटा, मेरा मरना तो अब तय है, तो मेरे लिए का छोटा सा काम कर दो। तो राजा कहते, बोलो माँ, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? तो राजा कृष्णदेव राय की माँ कहती है कि मैं चाहती हूँ कि तुम ना आम जो है, आम, आम के जो फल है, तुम हमारे राज्य में जितने भी कॉमनर्स हैं, जिसमें मिडिल क्लास, गरीब लोग, higher middle class, lower middle class, low caste, high caste, इन सबको तुम आम डिस्ट्रीब्यूट करो। तो राजा जी कहते, माँ मैं आपके लिए रत्नगिरी से बेस्ट आम लेकर आपको दूँगा और मैं आपकी इस आखिरी ख्वाहिश को पूरा करूँगा। तो वो अपने सिपाहियों को भेजते हैं, लेकिन क्या होता है कि उनकी माँ गुजर जाती है। अब राजा जी बड़े दुखी हो जाते हैं। वो उनके अंतिम संस्कार करने के बाद राजा जी पंडितों को बुलाते हैं। वो पंडितों से पूछते हैं हम क्या करें? तो पंडित बोलते हैं, राजा जी आप एक काम करो, आप ना सोने के आम हम पंडितों के अंदर आप डिस्ट्रीब्यूट कर दो, जिससे जो आपकी माँ की आखिरी ख्वाहिश थी वो पूरी हो जाएगी।
पैसा ही पैसा होगा।
अब राजा जी कहते हैं हाँ ये तो बात तो सही है। तो वो आ, सोने के आम बनाते हैं और पंडितों को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। और फिर आती है tenali rama का ट्विस्ट। अब tenali rama को तो ये पता लग जाता है, tenali rama जी को आता है गुस्सा।
है भाई अभी बताता है अभी तूने।
वो ना पंडितों को बुलाते हैं अपने घर में अपनी माँ की आखिरी ख्वाहिश को पूरी करने। अब सारे पंडित भी खुश हो जाते हैं क्योंकि tenali rama भी एक अमीर इंसान होता है। तो सोचते हैं कि उन्हें भी, उन्हें भी कुछ कुछ मिलेगा या फिर वो भी tenali rama को भड़का कर कुछ हासिल कर लेंगे। तो जाते हैं तो वो डर जाते हैं और देखते हैं उनके जो नौकर है उनके हाथ में गर्म लोहे के सरिये होते हैं। अब ना वो जो नौकर होते हैं वो पंडित के पीछे पड़ जाते हैं उन्हें मार।
मुझे अपने घर जाना है। मुझे घर।
tenali rama कहते हैं, देखो भाई, मेरी माँ की इच्छा थी कि उनके मरने से पहले मैं उनके पैरों में गर्म लोहे के सरियों से मारूं, क्योंकि उनके पैरों में बहुत दर्द हुआ करता था। उस दर्द को मिटाने के लिए वो चाहती थी कि मैं उनके पैरों में उस गर्म लोहे के सरिये से मारूं। तो जो पंडित होते हैं वो कहते हैं, भाई हमें तुम्हारी माँ की आखिरी ख्वाहिश नहीं पूरी करनी है। तो tenali rama कहते भाई जब तुमने कृष्णदेव रा, राय राजा जी की माँ की तुमने आखिरी ख्वाहिश पूरी कर दी तो तुम मेरी ख्वाहिश क्यों नहीं पूरी कर सकते? मेरी माँ की आखिर आखिरी ख्वाहिश क्यों नहीं पूरी कर सकते? तो उन पंडितों को समझ आता है कि उनकी लालच की वजह से उन्होंने क्या कर डाला, उन्होंने क्या गलती कर डाली। फिर वो tenali rama से माफ़ी मांगते हैं, कहते हैं हमें माफ़ कर दो, हम आज से कभी भी अपने पोजीशन का गलत इस्तेमाल नहीं करेंगे। उसके बाद tenali rama कहते हैं कि तुम मुझसे वादा करो कि अपने इस पोजीशन को लोगों के वेलफेयर के लिए इस्तेमाल करोगे और कभी भी इसका बुरा उपयोग नहीं करोगे। पंडित माफ़ करते हैं, माफ़ी मांगते हैं और उसके बाद वो सोने की आम वही रख के चले जाते हैं। tenali rama राजा जी के पास जाते हैं और उन्हें बोलते हैं, राजा जी देखो ये ये सब हुआ था। अब राजा जी कहते हैं तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया ये काम कर, शुक्रिया ये काम करने के लिए। अब राजा जी के दिमाग में एक सवाल उठता है, भाई देखो अब मैं करूँ क्या, मेरी माँ की आखिरी ख्वाहिश मैं कैसे पूरी करूँ? तो tenali rama कहते हैं जैसा आपकी माँ ने कहा था वैसा करो, और ये जो सोने के आम हैं इन्हें हमारे राज्य को इम्प्रूव करने के लिए इस्तेमाल करें। अभी ख़त्म नहीं हुआ, सब्सक्राइब।